नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो भारत के अंदर जो विभिन्न मार्शल आर्ट हैं उनकी फॉर्म्स के बारे में, क्योंकि हमारे देश में जैसे हमने सुनते भी आए हैं कि मार्शल आर्ट की जो उत्पन्न है या फिर उत्पत्ति है वो भारत से हुई है। और यहाँ पर जो आपके सामने जो इमेज मैंने लगा रखी है, कहा जाता है कि ये जो मार्शल आर्ट है, इस टाइप का जो आपके सामने इमेज में नजर आ रहा है, यहीं से मार्शल आर्ट की शुरुआत हुई थी। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देता हूं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये मुद्दा अभी सुर्खियों में क्यों आया, क्योंकि कश्मीर में एक मौलवी के द्वारा थांग-टा, ध्यान रखना थांग-टा एक मार्शल आर्ट लॉ है, प्रथा को बचाने के लिए कदम उठाया गया। थांग-टा एक मार्शल आर्ट तकनीक है जो मणिपुर राज्य में अत्यधिक प्रचलित है। ध्यान रखना कहां पर बोला गया है, थांग-टा। और इसमें जो थांग है और जो टा है इसको अलग-अलग भी हम करेंगे, जिसका अलग-अलग मीनिंग हमारे सामने निकल कर आता है। और एक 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 करके हम सभी राज्यों में जो प्रमुख लड़ाई या फिर कहेंगे जो मार्शल आर्ट के रूप में हमारे सामने आते हैं उनको हम देखने वाले हैं। तो हम बात करते हैं कि भारत में जो विभिन्न मार्शल आर्ट जो फॉर्म्स हैं उनके बारे में। सबसे पहले बात करेंगे हम जो थांग-टा है, जो मणिपुर में काफी ज्यादा प्रचलित है। देखिए, ह्योन लैंगलोन मणिपुर की एक भारतीय मार्शल आर्ट प्रणाली है। यहाँ पर आप देख पाएंगे ना तो इस तरीके की होती है। और मैतई भाषा में ह्योन का अर्थ होता है युद्ध, जबकि लैंगलोन या फिर लैंगलोंग का अर्थ होता है जाल, ज्ञान या फिर कला। ह्योन लैंगलोन में दो प्रमुख घटक होते हैं, एक होता है थांग-टा जिसको कहते हैं शस्त्र युद्ध, थांग-टा यहीं से निकल कर आया। एक होता है सरित सरक जिसके होते हैं निहत्थे युद्ध, एक हथियारों के साथ लड़ा जाता है और एक बिना हथियारों के साथ लड़ा जाता है। हुएन लैंगलोन के प्राथमिक हथियार थांग, थांग में क्या होता है तलवार, और टा में क्या होता है भाला है, और अन्य हथियारों में ढाल और कुल्हाड़ी शामिल की गई है। तो यहाँ पर आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी सारी चीजें देखने को मिलेंगी, जैसे थांग-टा, थांग-टा में थांग किसको रिप्रेजेंट करता है, टा किसको रिप्रेजेंट करता है, और ह्योन लैंगलोन क्या है, यहाँ पर ह्योन और लैंगलोन का मतलब क्या निकल कर आता है। इन तमाम बातों को आपको बहुत अच्छे से याद कर लेना है। खैर, अब बात करते हैं लाठी खेला, जो पश्चिम बंगाल में काफी ज्यादा प्रचलित है। देखिए, लाठी लड़ने के लिए तथा भारत में मार्शल आर्ट में इस्तेमाल किया जाने वाला सबसे प्राचीन जो हथियार है वो लकड़ी का एक, ये कह सकते हैं कि एक लाठी ही है। पंजाब में, बंगाल में जो ये राज्य हैं, यहाँ पर मार्शल आर्ट के रूप में लाठी या फिर छड़ी का उपयोग किया जाता है। और लाठी का जो खेल है अपनी उपयोगिता के लिए विशेष रूप से भारतीय गांवों में काफी ज्यादा लोकप्रिय हमें देखने को मिलता है और एक अभ्यासी को लाठियाल के रूप में जाना जाता है। तो इंपॉर्टेंट चीजें हो जाएंगी आपके सामने यहाँ पर, क्लियर। अब बात कर लेते हैं पंजाब में। पंजाब में कहा जाता है गतका। खैर, आपको इमेज भी दिखाऊंगा। देखिए, गतका एक पारंपरिक मार्शल आर्ट रूप है जो सिखों सिख गुरुओं से जुड़ा हुआ है, ध्यान रखना। अब यह तलवार और लाठी लड़ने के कौशल और आत्मनियंत्रण को आत्मसात करता है। माना जाता है कि जो गतका है उसकी उत्पत्ति तब हुई थी जब छठे सिख गुरु गोविंद ने मुगल काल के दौरान अपनी आत्मा, अपनी डिफेंस के लिए कृपाण रखना को अपनाया था, कृपाण रखने को अपनाया था। यहाँ पर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें आ जाती है, कौन से काल से हुई, किन्होंने की और क्या अपनाया था, तो कृपाण रखने को अपनाया था। अब सॉरी <coughs> सॉरी अब देखिए, दो या दो से अधिक जो अभ्यासी के बीच में लड़ाई की जो एक शैली गतका शास्त्र, जो एक तरीके से शास्त्र विद्या का टोन्ड डाउन संस्करण है। गतका में शास्त्रीय विद्या की तेज तलवारों की जगह पर लकड़ी के डंडे, जिसे कहते हैं सोती, या फिर ढोल ने ले ली है, जो ढाल होती है, ढोल के ढाल ने ले ली है। तो देखना पहले तलवार हुआ करती थी, लेकिन अब यहाँ पर एक तरीके से अभ्यास के रूप में उन चीजों को किया जाता है, मनोरंजन के तौर पे उस चीज को याद किया जाता है। तो यहाँ पर लकड़ी, उसका लकड़ी का यूज किया जाता है तलवार की जगह पर, और एक जिसे सोती कहते हैं, और यहाँ पर ढाल जो है, एक आपने देखा हो ढाल, वो अपने आप को बचाने के लिए उसका यूज किया जाता है। अब देखिए, इस, इसे युद्ध तकनीक माना जाता है। दसवें गुरु गोविंद सिंह ने यहाँ पर सभी को डिफेंस के लिए हथियारों का इस्तेमाल करना अनिवार्य कर दिया था। किन्होंने कर दिया था? गुरु गोविंद सिंह जी ने। यह पहले गुरुद्वारों, नगर कीर्तनों, अखाड़ों तक ही सीमित था, लेकिन अब यह वर्ष 2008 में गतका फेडरेशन ऑफ इंडिया, अब ध्यान रखना, गतका फेडरेशन ऑफ इंडिया के गठन के बाद एक खेल प्रणाली के अंदर या खेल श्रेणी के अंदर शामिल हो गया। आज इसका उपयोग आत्मरक्षा, युद्ध कौशल दिखाने के लिए किया जाता है, और ये सभी धर्मों के लिए, इवन सभी समुदायों के लिए, लोगों के लिए खुला है। कोई भी आकर यहाँ पर अपनी कला का प्रदर्शन कर सकते हैं, ये सीख सकते हैं। क्लियर। अब बात करते हैं Kalaripayattu. Kalaripayattu जो है वो केरल के अंदर इस तरीके का, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में जो इमेज दिखाई थी, देखिए। अब यहाँ पर Kalaripayattu में मानव शरीर के प्राचीन ज्ञान पर आधारित एक मार्शल आर्ट है। इसकी उत्पत्ति तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से, ध्यान रखना, तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व से दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व के दौरान केरल में हुई थी। यह अब केरल और तमिलनाडु के कुछ हिस्सों में काफी ज्यादा प्रचलित है, और जिस स्थान पर इस मार्शल आर्ट का अभ्यास किया जाता है उसे कलारी कहा जाता है। यह एक मलयालम शब्द है जो एक प्रकार के व्यायामशाला यानी जिम्नेशियम को दर्शाता है। कलारी का शाब्दिक अर्थ है खलियान या फिर कहीं युद्ध क्षेत्र। कलारी शब्द सबसे पहले तमिल संगम साहित्य में युद्ध के दौरान और युद्ध क्षेत्र दोनों में वर्णन करता है। इसे अस्तित्व में सबसे पुरानी युद्ध प्रणालियों में से माना जाता है और इसे आधुनिक कुंगफू का नाम जनक भी जाना जाता है। तो मैंने कहा था ना, इसको ही मार्शल आर्ट या फिर कहेंगे कुंगफू का जनक भी माना गया था। अब मल्लखम, मखला, मलखम के मध्य प्रदेश में देखिए, मलखम एक पारंपरिक खेल है जिसकी उत्पत्ति भारतीय उपमहाद्वीप में हुई थी, और यहाँ पर इसमें एक जिम्नास्टिक एक ऊर्ध्वाधर स्थिर या फिर कहेंगे लटकते लकड़ी के खंभे, बैंत या रस्सी से लटक कर योग या जिम्नास्टिक आसन या फिर कहेंगे कुश्तियों की प्रक्रिया का प्रदर्शित करता है। ऐसी चीजें आपने देखी भी होंगी, काफी ज्यादा चीजें ये बहुत ज्यादा प्रचलित हैं। यूट्यूब पे आप अगर ऐसी सर्च करेंगे बहुत एक, एक कह सकते हैं कि यार इसमें इतनी ज्यादा आप लोगों को दृढ़ अपने कंसंट्रेशन चाहिए कि ऐसे खड़े हो पाए। देखिए कितनी जबरदस्त कला है ये। तो मलखम नाम मल्ला शब्द से उत्पन्न हुआ था, जिसका अर्थ होता है पहलवान और खंभ, जिसका अर्थ है पोल। देखिए शाब्दिक अर्थ कुश्ती पोल, यह शब्द जो है वो पहलवानों द्वारा उपयोग किए जाने वाले पारंपरिक प्रशिक्षण कार्यान्वयन को संदर्भित करता है। मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र इस खेल के आकर्षण में आकर्षण के केंद्र रहे हैं और बहुत जगह हम इन चीजों को देखते भी हैं। हमारे आसपास जो मेले लगते हैं तो इस प्रकार की कला को हमें देखने को मिलता है। अब बात करते हैं सिलंबम जो तमिलनाडु में है। देखिए सिलंबम जो है एक मार्शल आर्ट है जिसमें हथियारों का उपयोग अनुमति, हथियारों के उपयोग की अनुमति होती है। यह तमिलनाडु में एक बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है और सिलंबम में हथियारों की एक विस्तृत श्रृंखला का उपयोग किया जाता है। सिलंबम कला में सांप, बाघ और चील जैसे जानवरों की गति शामिल है। फुटवर्क्स का उपयोग इन कला रूपों में एक बहुत ही प्रमुख विशेष है। भगवान मुरुगा, भगवान शिव के पुत्र जिन्हें कार्तिकेय भी कहा जाता है, और ऋषि अगस्त्य द्वारा इस मार्शल आर्ट शैली का निर्माण किया गया था। तो ये आपके लिए काफी सारी, देखिए ये सारी चीजें जो आपको दी हुई हैं वो एक एक पॉइंट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में ये सब चीजें पूछी जाती हैं। अब देखिए मुष्टि युद्ध जो वाराणसी में है, यह मूल रूप से लड़ने के लिए एक निहत्थे बिना हथियारों के एक लड़ने की एक टेक्निक है। मार्शल आर्ट की यह टेक्निक जो है मूल रूप से उत्तर प्रदेश वाराणसी शहर की है। इस मार्शल आर्ट में हाथ, पैर, घुटने, कोहनी का उपयोग प्रमुख रूप से किया जाता है। मार्शल आर्ट की यह टेक्निक जो है वो सिखाती है कि हथियारों और गोला बारूद के इस्तेमाल के बिना खुद को कैसे बचाया जाए। मार्शल आर्ट की इस टेक्निक में पूर्ण शारीरिक मानसिक समन्वय की आवश्यकता होती है, तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है आपके सामने। फिर आता है Kathi Samu जो आंध्र प्रदेश में काफी ज्यादा फेमस है। देखिए Kathi Samu जो है वो आंध्र प्रदेश की एक बहुत प्रसिद्ध प्राचीन मार्शल आर्ट है और यहाँ पर इस मार्शल आर्ट की जो टेक्निक है उसमें विभिन्न प्रकार की तलवारों का उपयोग किया जाता है। गर्दी इस उस स्थान को दिया गया एक नाम है जहां लाठी सामू का आयोजन किया जाता है। कोठी सामू में छड़ी की लड़ाई जैसे वैरी के नाम से जाना जाता है। तलवार की लड़ाई के अग्रगामी के रूप में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तलवार कौशल के एक अन्य आवश्यक घटकों में गेर गरेजा शामिल है, जिसमें एक व्यक्ति चार तलवारें रखता है प्रत्येक हाथ में दो। तो बहुत जबरदस्त देखने वाली चीजें। खैर इस वक्त को इन चीजों को पढ़ते वक्त भी मुझे गूज़बम्प आ गए थे, इतने टेक्निक जो हमें देखने को मिल रहा है हमारे देश के अंदर।
अब बात करें सकाय, जो कश्मीर में फेमस है। देखिए सकाय एक मार्शल आर्ट है जो कश्मीर से संबंधित है। यह एक तरीके की तलवारबाजी है। शस्त्र वर्ग द्वारा एक घुमावदार एकाधरी तलवार और एक ढाल का उपयोग इसके अंदर किया जाता है। शस्त्र वर्ग प्रत्येक हाथ में एक तलवार का उपयोग कर सकता है। पैर, घुसे, ताले और चाप प्रयोग निहत्ती टेक्निक के दौरान प्रयोग किए जाते हैं। सकाय में जो विभिन्न दृष्टिकोणों का उपयोग किया जाता है, सिंगल या डबल तलवारों के लिए फ्री हैंड और तलवार दोनों टेक्निक का प्रयोग किया जाता है। फिर आता है पाइका अखाड़ा, जो ओडिशा में काफी ज्यादा फेमस है। देखिए पैका अखाड़ा, जिसे पाइका अखाड़ा भी कहा जाता है, योद्धा विद्वान हेतु एक ओडिया नाम है। यहाँ पर इसका उपयोग जो है वो ओडिशा के किसान मिलिशिया प्रशिक्षण स्कूल के रूप में किसानों को सैन्य प्रशिक्षण प्रदान करने हेतु किया गया था। तो ये होगी इसकी हिस्ट्री। इसका उपयोग पारंपरिक शारीरिक व्यायाम को रोक करने के लिए किया जाता है। इसे प्रदर्शन कला में लयबद्ध हाव भाव और ढोल की धाप के साथ तालमेल बिठाने वाले हथियारों का उपयोग किया जाता है। तो ये थे हमारे देश में जो विभिन्न राज्यों के अंदर विभिन्न विभिन्न प्रकार के जो मार्शल आर्ट है। उम्मीद करता हूँ कि सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। देखिए वीडियो समझ में आई है, ये सब चीजें आपको पसंद आई है तो लाइक तो बनता ही है, चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ देखिए इससे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इन सब चीज़ों को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो वीडियो को भी शेयर कर सकते हैं, साथ ही साथ चैनल को भी शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.